Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 29th of March 2022. तो गाइज आज है तारीख 29 मार्च 2022 और है ट्यूसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप लोग मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहां पर कनेक्ट होकर आप मुझसे अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हो। और जैसा कि आप लोग को मालूम है, ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर हम लोग डेली बेसिस पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स का डिस्कशन करते हैं, साथ ही साथ लास्ट में वन वर्ड क्वेश्चंस को भी कवर करते हैं। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात है जो कि मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। कल हमारी तारीख थी 28 मार्च और कल ये डेली करंट अफेयर का वीडियो अपलोड नहीं हो पाया था। काफ़ी सारे टेक्निकल इश्यूज थे, लैपटॉप में काफ़ी प्रॉब्लम्स हो रही थी। नाउ उसको मैंने यहाँ पर परमानेंटली सॉल्व कर दिया है, तो आगे से कोई प्रॉब्लम होगी नहीं। तो इसकी वजह से मैं इसको अपलोड नहीं कर पाया था। तो जो भी करंट अफेयर आपके रह जाएंगे पहले वाले, वो सब आगे के वीडियोज़ में कवर कर दिए जाएंगे, तो उसके लिए आप बिल्कुल भी परेशान मत होना। नाउ हम लोग अपने कल वाले क्वेश्चंस के आंसर कीज़ को देख लेते हैं। कल की क्वेश्चन की आंसर कीज़ नहीं है, ये थोड़े दिनों पहले की आंसर कीज़ है, क्योंकि हमने 26 मार्च को अपना डिस्कशन रखा था, फिर उसके बाद नेक्स्ट जो है वो सैटरडे आ चुका था, देन संडे आ चुका था। संडे में हमने अपने पूरे सप्ताह का रिवीजन किया, देन मंडे में वीडियो अपलोड नहीं हो पाया। नाउ फाइनली यहाँ पर क्या है, मैं आपको पहले वाले आंसर कीज़ बता रहा हूँ ताकि आप लोग चेक कर सको आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं और कितने गलत किए हैं। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, जो बैटल ऑफ रेजेंगला है ये कब लड़ा गया था, तो 18 नवंबर 1962 में। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जो ये एड्स है ये यहाँ पर एक जानलेवा बीमारी है, आखिरकार ये कौन से वायरस की वजह से होती है, वो है एचआईवी वायरस। फुल फॉर्म इसकी है ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, अभी देखो एक्स डस्टलिक एक अभ्यास है, ये दो देशों के बीच में चल रहा है, इसका थर्ड एडिशन बेसिकली चल रहा है। तो ये डस्टलिक एक्सरसाइज कौन कौन से देश के बीच में होती है, तो इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, इसी डस्टलिक अभ्यास का जो सेकंड एडिशन था, या फिर आप कह सकते हो ये तो थर्ड एडिशन के बारे में हमने चर्चा करी है, इससे पहले वाला जो एडिशन था ये मार्च 2021 के अंदर हुआ था। ये कहाँ पे हुआ था, तो उत्तराखंड के रानीखेत वाले एरिया में हुआ था। इसके बारे में ज़रूर ध्यान रख सकते हो। आई होप आप सभी लोगों ने इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स बिल्कुल सही सही दिए होंगे। बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारा टारगेट है आज का अगेन टू के प्लस लाइक्स का। आई होप आप लोग यहाँ पर इसके ऊपर अपने टारगेट को पूरा करने वाले हो। ये आता है हमारा सबसे पहला आर्टिकल, एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। आपका जो पॉलिटी का सिलेबस है, जो आप लोग लक्ष्मीकांत की बुक पढ़ते हो, तो वहाँ पर पूरा का पूरा एक टॉपिक है इमरजेंसी प्रोविजंस के बारे में। तो आप लोगों को मैं आज इमरजेंसी प्रोविजंस पढ़ाने वाला हूँ। इस आर्टिकल में हम लोग देखेंगे डिटेल से क्या होते हैं इमरजेंसी प्रोविजंस, किस प्रकार से होते हैं, कौन कौन से आर्टिकल्स के अंदर मेंशन्ड है, कैसे यहाँ पर लागू किए जाते हैं। बहुत ही सिंपल भाषा में आप लोग को यहाँ पर समझाने की कोशिश करूंगा।
उससे पहले समझते ये हैं ये आर्टिकल चर्चा में क्यों आ चुका है। तो आप देख पाओगे Indian Express का ये आर्टिकल है। हुआ क्या, रिसेंटली वेस्ट बंगाल के बीरभूम डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक हिंसा देखने को मिली है, एक वायलेंस हुआ है जिसको बीरभूम मैसेकर का नाम भी दिया गया। अब इस हिंसा को देखते हुए जो बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स हैं उन्होंने प्रेसिडेंट के ऊपर जोर डाला कि भाई देखो वेस्ट बंगाल के अंदर सिचुएशन बिल्कुल सही नहीं है और वेस्ट बंगाल के अंदर आर्टिकल 355 लागू कर देना चाहिए। और आर्टिकल 355 ही हमारे बात करता है स्टेट इमरजेंसी के बारे में, प्रेसिडेंट रूल के बारे में। तो यहाँ पर बेसिकली बोला जा रहा है कि वेस्ट बंगाल के अंदर प्रेसिडेंट रूल लेकर आओ, यहाँ की सरकार को हटा दो, क्योंकि यहाँ पर वायलेंस काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। तो इसको लेकर काफ़ी चर्चा हो रही थी, इसी वजह से आर्टिकल 355 चर्चा में आया। तो हम लोग डिस्कस करेंगे आर्टिकल 355 को, उसके साथ साथ मैं आपको काफ़ी सारी डिटेलिंग बताने वाला हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल बिल्कुल बेसिक से कवर करेंगे, बस खाली ध्यान से सुनते हुए चलना। पहली चीज़, इमरजेंसी होती क्या है आपको पता है, मतलब एक आपातकालीन स्थिति, उसको हम लोग इमरजेंसी बोलते हैं। इमरजेंसी कोई भी सिचुएशन है जहां पर आपको तुरंत एक्शन लेना पड़ता है। इमरजेंसी कभी भी हो सकती है, किसी भी वक्त, कहीं पर भी कुछ भी हो सकता है। कहीं पर भी आग लग गई तो तुरंत वो एक इमरजेंसी की कंडीशन बन जाती है, ठीक है। तो इसी प्रकार से यहाँ पर इमरजेंसी जब क्रिएट होती है नेशनल लेवल पर, स्टेट लेवल पर, या कोई फाइनेंशियल तरीके से इमरजेंसी आ जाती है, तो उसके बेसिस पर जो हमारी सरकार है वो अपने हाथ में चीज़ों को लेती है और वो जो इमरजेंसी है वो यहाँ पर वो डिक्लेयर कर देती है। अब जब हम लोग इमरजेंसी के बारे में बातचीत करते हैं तो इमरजेंसी के प्रोविजंस हमारे संविधान में कहाँ पे मेंशन्ड है मैं आप लोगों को बता देता हूँ, कहाँ से लिए गए हैं मैं वो भी बताऊंगा। सबसे पहली चीज़ आप ये देखोगे, इमरजेंसी के अंदर होता क्या है। देखो सेंट्रल गवर्नमेंट को यहाँ पर पावर मिल जाती है, वो यहाँ पर क्या करती है, कहीं पर भी किसी स्टेट के अंदर आप कह सकते हो कोई इमरजेंसी क्रिएट हुई है तो वहाँ पर जो प्रेसिडेंट है अपना रूल वगैरह लगा देते हैं। आगे मैं उसके बारे में डिटेल से बताऊंगा, अभी फिलहाल मैं आप लोग को एक छोटा सा ओवरव्यू दे रहा हूँ कि आखिरकार इमरजेंसी प्रोविजंस कहाँ से लिए गए। तो हमारे संविधान में एक बहुत बड़ा हिस्सा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया गया है, तो इमरजेंसी प्रोविजंस भी हम लोगों ने इसी वाले एक्ट से उठाए हैं। पहली इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखना। दूसरा क्या है, देखो जो ये इमरजेंसी प्रोविजन है जब इसको लागू करते हैं तो एक समय पर या फिर एक जगह पर आप कह सकते हो फंडामेंटल राइट्स को भी सस्पेंड कर दिया जाता है। हर प्रकार की इमरजेंसी में नहीं, एक प्रकार की इमरजेंसी में फंडामेंटल राइट्स भी सस्पेंड होते हैं। आगे मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, अभी मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूं। तो फंडामेंटल राइट्स सस्पेंशन का जो ये कॉन्सेप्ट है ये कहां से लिया गया, ये जर्मन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। अब ये इमरजेंसी लगाने के पीछे का लॉजिक क्या है, इसका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि हम अपने देश की सॉवरेनिटी, यूनिटी, इंटीग्रिटी और सिक्योरिटी को एक प्रोटेक्शन दे सकें, इसको हम लोग बनाए रखें। देश के अंदर कोई यहाँ पर आपातकालीन वाली स्थिति क्रिएट हो रही है, इमरजेंसी क्रिएट हो रही है, तो वहाँ पर उसको संभालने का काम करते हैं ये इमरजेंसी प्रोविजंस। क्लियर हुआ? अब इमरजेंसी प्रोविजंस हमारे संविधान में कौन से आर्टिकल से लेकर कौन से आर्टिकल तक मेंशन्ड है, ये आपको ध्यान रखना है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट 18 के अंदर जब आप देखोगे तो इमरजेंसी के बारे में आर्टिकल 352 से लेकर आर्टिकल 360 के बीच में डिफाइन किया गया है।
आर्टिकल 352 एग्जैक्टली बात करता है नेशनल इमरजेंसी के बारे में। आर्टिकल 356 बात करता है स्टेट इमरजेंसी के बारे में। यहाँ पर आर्टिकल 355 का रोल भी आपको देखने को मिलेगा, आगे मैं आपको बताऊंगा। फिर उसके बाद आर्टिकल 360 बात करता है फाइनेंशियल इमरजेंसी के बारे में। तो ये तीन प्रकार की इमरजेंसीज होती हैं, इसको ध्यान में रखना। कौन कौन से आर्टिकल्स के अंदर मेंशन्ड है ये भी आप लोग को ध्यान में रखना है। अभी फिलहाल चर्चा में कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल 355, जिसको लागू करने के लिए यहाँ पर प्रेसिडेंट के ऊपर जोर डाला जा रहा है कि भाई आप वेस्ट बंगाल के अंदर इसको लागू करो। लेकिन यहाँ पर मुद्दा यह है, प्रेसिडेंट जब सेटिस्फाई होंगे तभी वो लागू कर सकते हैं, ये हम लोग कवर करने वाले हैं। तो आर्टिकल 355 है क्या एग्जैक्टली, हम उसको समझते हैं। बहुत ही सिंपल सी भाषा में मैं आप लोगों को बताऊंगा, बस खाली ध्यान रखना। देखो मैं ना क्या करूंगा, ऊपर की साइड थोड़ा सा यहाँ पर स्ट्रक्चर कुछ ड्रॉ करके दिखाता रहूंगा, यहाँ पर आप लोग समझते रहना। देखो होता क्या है, एक तरफ हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है यानी केंद्र सरकार, दूसरी तरफ हमारे पास है हमारी स्टेट गवर्नमेंट राज्य सरकार। अब आर्टिकल 355 के अंदर क्या बोला गया, एक बार मैं रीड कर देता हूं क्योंकि आपको पता है लॉ की लैंग्वेज कैसी होती है, तो रीड करने के बाद हम लोग समझेंगे ना तो बहुत अच्छे से दिमाग में बैठ जाएगा। Article 355 refers to the provision in the constitution that states that it shall be the duty of the union to protect every state against external aggression, internal disturbance and to ensure that government of every state is carried in accordance with the provisions of this constitution. यहाँ पर बहुत सिंपल सी भाषा है, आई होप आप लोग यहाँ पर समझ रहे होंगे जो भी यहाँ पर मेंशन नहीं है। अब यहाँ पर नहीं समझ में आया है तो इसको समझने की कोशिश करो। मान लो यहाँ पर स्टेट्स के अंदर यानी राज्य सरकार में कुछ भी हो रहा है, राज्य में यहाँ पर मान लो जैसे कि तीन स्टेप में यहाँ पर बताया गया। सबसे पहली चीज यहाँ पर आप कह सकते हो, ये बोला गया कि भाई हमारे केंद्र सरकार की ड्यूटी है, हमारी जो यूनियन है, जो हमारी सेंटर है, उसकी ड्यूटी है। वो ड्यूटी क्या है? राज्य सरकार को तीन चीज़ों से बनाना, मतलब राज्य सरकार नहीं कह सकते या फिर आप कह सकते हो स्टेट्स को, राज्य को तीन चीज़ों से बचाने का काम करता है हमारा सेंटर। वो तीन चीज़ें कौन-कौन सी हैं? एक है एक्सटर्नल अग्रेशन, दूसरा यहाँ पर क्या है इंटरनल डिस्टर्बेंस, और तीसरा क्या है रिस्पेक्टिंग कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन। इसका मतलब क्या है? देखो अगर स्टेट के अंदर कोई एक्सटर्नल अग्रेशन क्रिएट हो रहा है तो यहाँ पर इमरजेंसी लगा दी जाएगी, या फिर स्टेट के अंदर कोई इंटरनल डिस्टर्बेंस क्रिएट हो चुका है तो भी यहाँ पर इमरजेंसी लगा दी जाएगी, या फिर किसी स्टेट के अंदर स्टेट क्या कर रहा है, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को रिस्पेक्ट नहीं कर रहा, हमारे संविधान के अंदर जो भी प्रोविजंस हैं उनको फॉलो नहीं कर रहा है, तब भी यहाँ पर उस स्टेट के अंदर यह इमरजेंसी लगा दी जाएगी। तो हमारे स्टेट को इन तीन चीज़ों से बचाने के लिए सेंटर की ड्यूटी है ये इमरजेंसी प्रोविजंस लगाना। ये चीज़ें आर्टिकल 355 के अंदर मेंशन्ड है। आई होप आपको बहुत ही सिंपल भाषा में क्लियर हो चुका है। और ये मैं आपको बता ही चुका हूं कि हाँ, हमारे इमरजेंसी प्रोविजंस पार्ट 18 के अंदर 352 से लेकर 360 के आर्टिकल के बीच में मेंशन्ड है।
अब हमने तो बात कर ली 355 के बारे में, तो 355 के अंदर क्या बताया गया कि भाई आपकी ड्यूटी क्या है, है ना, सेंटर की ड्यूटी क्या है। और अब इसके बाद वाला 355 के बाद वाला ही जो आर्टिकल 356 है, 356 वाला, ये बात करता है आप यहाँ पर इसको कैसे इंप्लीमेंट करोगे, ठीक है, कैसे आपको यहाँ पर फुलफिल करना है इन सारी चीज़ों को। तो आर्टिकल 355 तो आपने डिटेल से समझ लिया, और सेम चीज़ें आर्टिकल 356 के अंदर भी देखने को मिलती हैं। आर्टिकल 356 यहाँ पर एग्जैक्टली बोलता है कि मान लो यहाँ पर कोई राज्य है जो कि यहाँ पर फेल मार चुका है और वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल, हमारे संवैधानिक प्रोविजंस को फॉलो नहीं कर रहा है, तो उस केस में यहाँ पर वहाँ पर प्रेसिडेंट रूल या फिर स्टेट इमरजेंसी लगाई जा सकती है, जिसको हम लोग प्रेसिडेंट रूल के नाम से भी जानते हैं। ये आपको सामने दिख रहा है। क्लियर हुआ? तो यहां पर आप कह सकते हो कि प्रेसिडेंट रूल लग जाता है। हाँ बिल्कुल लग जाता है। कब कब लग सकता है ये आपने पहले पढ़ लिया है ना, ये सिचुएशन देख लिया और उसके बाद यहां पर आपने ये सिचुएशन आर्टिकल 356 के बारे में जान लिया कि यहाँ पे जब स्टेट इन चीजों को फॉलो नहीं करेगा तो प्रेसिडेंट रूल लग जाएगा। और प्रेसिडेंट रूल के बारे में बेसिकली लागू करने के लिए आर्टिकल 356 और 365 इन दोनों के अंदर मेंशन्ड है। 356 तो भाई सीधा सीधा ये बोलता है कि प्रेसिडेंट यहां पर घोषणा कर सकते हैं एक इमरजेंसी की। वो कब करेंगे? जब उन्हें सेटिस्फैक्शन मिल जाएगा, जब उन्हें पता चलेगा हाँ कोई राज्य हमारे संविधान के प्रोविजंस को फॉलो नहीं कर रहा है। वही बात वापस से रिपीटेडली यहां पर मेंशन करी गई है, जैसे ऊपर है वैसे ही नीचे है। तो 356 के अकॉर्डिंग प्रेसिडेंट रूल लगाया जा सकता है। उसके बाद यहां पर आर्टिकल 365 के अंदर ही बोला गया जब एक राज्य यहां पर आप कह सकते हो, देखो होता क्या है, एक सेंटर है और एक स्टेट है। सेंटर ने ऑर्डर दिया सभी स्टेट्स को, भाई आपको ये फॉलो करना है। अब कोई स्टेट इसको फॉलो नहीं कर रहा है, मतलब सेंटर का बात नहीं मान रही है कोई यहाँ पर स्टेट, तो उस कंडीशन में भी यहाँ पर जो प्रेसिडेंट है वो ये स्टेप उठा सकते हैं। क्लियर हुआ? वो आर्टिकल आपको 365 के अंदर मेंशन देखने को मिल जाएगा। अभी प्रेसिडेंट रूल के बारे में थोड़ा सा और से डिटेल से बताया गया है, मैं आप लोगों को एक एक करके बताऊंगा। यहां पर आप ये पिक्चर देख पा रहे होंगे, इस पिक्चर को अगर आप लोगों को लेना है तो पीडीएफ डाउनलोड कर लेना टेलीग्राम से, वहां पे पीडीएफ के अंदर ये सारी चीजें आपको देखने को मिल जाएंगी। क्लियर हुआ? तो प्रेसिडेंट रूल के बारे में आर्टिकल 356 के बारे में मेंशन्ड है, क्योंकि बोला जा रहा है भाई वेस्ट बंगाल के अंदर प्रेसिडेंट रूल लगा दो, है ना, यही इन्फॉर्मेशन आ रही है हमारे पास। तो अब प्रेसिडेंट रूल कैसे लगता है, क्या-क्या प्रोसीजर है इसका, कैसे अप्रूवल मिलता है, कब तक लगाया जा सकता है, ये सारी बातें आपको इस इकलौती पिक्चर के अंदर बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी। ठीक है, ये वाला पॉइंट देखो मुझे क्लियर दिख रहा है, आई होप आप लोगों को भी क्लियर दिख रहा होगा। ठीक है, नहीं दिख रहा है तो पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, क्योंकि अगर मैं इसको जूम करूंगा ना तो इस पर मैं इस प्रकार से पेन चला नहीं पाऊंगा, इसी वजह से ये थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है मेरे लिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन यह है कि किस प्रकार से प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट जो रूल है वो हम लोग एक राज्य के ऊपर लगा सकते हैं, मतलब राष्ट्रपति शासन किसी एक राज्य के ऊपर कैसे लगाया जा सकता है। पहला स्टेप, पहला स्टेप यह है कि आपको पता होगा, देखो यहाँ पर कोई स्टेट है, स्टेट के पास अपना गवर्नर होता है।
और इस गवर्नर ने बोल दिया हमारे प्रेसिडेंट से, हमारे प्रेसिडेंट को इस गवर्नर ने एक रिपोर्ट दे दी और वो रिपोर्ट क्या दी कि भाई यहाँ पर ये जो स्टेट है ये प्रॉपर गवर्नेंस तरीके से नहीं चल रहा है, यहाँ पर ये फेल मार चुका है स्टेट, प्रॉपर यहाँ पर गवर्नेंस बॉडीज आपको देखने को मिलेंगी नहीं कि वर्क कर रही हैं, तो इसके बेसिस पे प्रेसिडेंट रूल लगा दिया जाए इस स्टेट के ऊपर। ठीक है, तो पहली कंडीशन में क्या होता है, जब स्टेट का गवर्नर खुद एक रिपोर्ट देगा प्रेसिडेंट को। और उसके बाद दूसरे यहाँ पर स्टेटमेंट क्या है, दूसरी कंडीशन क्या होती है, जब जो स्टेट लेजिस्लेचर होता है वो खुद संविधान के प्रोविजंस को फॉलो नहीं करता है, तो उसके बेसिस पर जब यहाँ पे प्रेसिडेंट देखते हैं कि हाँ ऐसा बिल्कुल हो रहा है, जो राज्य सरकार है वो यहाँ पर संविधान के प्रोविजंस को फॉलो नहीं कर रही है, तब वहाँ पर प्रेसिडेंट रूल लगाया जा सकता है। तो ये दो कंडीशंस आपको क्लियर हो जानी चाहिए। अब क्वेश्चन ये है कि चलो हम लोग तैयार हो गए किसी राज्य के अंदर प्रेसिडेंट रूल लागे, लागू करने के लिए, राष्ट्रपति शासन लागू करने के लिए, तो कैसे होगा? तो देखो उसके लिए आपको चाहिए होगा अप्रूवल। यहाँ पे पार्लियामेंट का एक बहुत बड़ा रोल आएगा, ठीक है। और एक बात और ध्यान रखना है, मान लो जैसे कि आज तारीख है 29 मार्च और यहाँ पर आज किसी स्टेट के अंदर प्रेसिडेंट रूल लग रहा है, सपोज करके हम लोग यहाँ पर चलते हैं, तो आज जैसे यहाँ पर काम किया जाएगा तो आज से लगभग आने वाले दो महीने के लिए यहाँ पर प्रेसिडेंट रूल लागू हो जाएगा। लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें अप्रूवल लेना होगा पार्लियामेंट से। पार्लियामेंट के अंदर इस प्रोक्लेमेशन के बारे में बताया जाएगा और पार्लियामेंट का अप्रूवल अगर मिल जाता है तो आज से यहाँ पर इस तारीख से आने वाले दो महीने के लिए यहाँ पर यह पूरी तरह से लागू हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। और एक चीज़ और ध्यान रखना, पार्लियामेंट के अंदर जो अप्रूवल मिलेगा वहां पर राज्यसभा और लोकसभा की सिंपल मेजोरिटी से, यहाँ पर आप कह सकते हो जो प्रेजेंट कंडीशन है उनके 50% वोटिंग से इसको पास किया जा सकता है और यहाँ पर इसको इंप्लीमेंट किया जा सकता है। तो क्लियर हुआ। बाकी ये कब तक लगाया जा सकता है तो आपको ध्यान रखना है, जो प्रेसिडेंट रूल है इसको हम लोग लगातार तीन साल तक लगा सकते हैं, लेकिन तीन साल तक एक साथ नहीं लगाना पड़ता। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है मैक्सिमम तीन साल का पीरियड है, लेकिन आपको छः छः महीने में अप्रूवल लेना होगा। जैसे यहाँ पर ट्वेंटी नाइन्थ मार्च है आज, तो आज किसी राज्य के अंदर ये प्रेसिडेंट रूल लगा तो आने वाले छः महीने तक वो प्रेसिडेंट रूल रहेगा, प्रेसिडेंट रूल रहेगा छः महीने तक, ठीक है। उसके बाद फिर से एक अप्रूवल लेना होगा, देन उसके बाद फिर ये छः महीने तक आगे आ जाएगा। ऐसे छः छः महीने कर तक ये तीन साल तक हम लोग लगा सकते हैं प्रेसिडेंट रूल को किसी भी पर्टिकुलर स्टेट के ऊपर। ये इसका ड्यूरेशन है। आई होप आपको ये भी क्लियर हो चुका है। अब क्वेश्चन ये है कि अब ये हटेगा कैसे, मान लो लागू कर दिया तो हटेगा कैसे? तो हटाने के लिए यहाँ पर ये सारी चीजें प्रेसिडेंट के ऊपर खुद हैं। प्रेसिडेंट अगर यहाँ पर समझते हैं, सेटिस्फाई होते हैं, आठ चीज़ें सुधर चुकी हैं, अब यहाँ पर कोई भी पार्लियामेंट अप्रूवल, सॉरी प्रेसिडेंट समझ चुके हैं कि हाँ यहाँ पे कोई भी प्रेसिडेंट के अब रूल की ज़रूरत नहीं है, तो प्रेसिडेंट इसको टर्मिनेट कर सकते हैं खुद, ठीक है। और टर्मिनेशन के लिए कोई भी पार्लियामेंट के अप्रूवल की जरूरत नहीं होती है, ध्यान रखना। इसको लागू करने के लिए पार्लियामेंट के अप्रूवल की जरूरत है, बट इसको टर्मिनेट यानी हटाने के लिए पार्लियामेंट के अप्रूवल की जरूरत नहीं होती है। आई होप आप लोग प्रेसिडेंट रूल के बारे में समझ गए हो कैसे लागू होता है। आर्टिकल 300 यानी 356 क्या बोलता है, एक एक इन्फॉर्मेशन आपको मिल चुकी है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ये जो मैंने यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दी है ये दी है, यहाँ पर आप देख पाओगे नेशनल इमरजेंसी और स्टेट इमरजेंसी के बीच का डिफरेंस आपको ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है, कि यहाँ पे नेशनल लेवल पर जब इमरजेंसी डिक्लेयर की जाती है तो क्या होता है और स्टेट लेवल पर इमरजेंसी डिक्लेयर की जाती है तो क्या होता है, उसके बारे में आगे मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा, डोंट वरी। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो हमने क्या समझ लिया, हमने यहाँ पर जो प्रेसिडेंट रूल है उसको समझ लिया, आर्टिकल 355 क्या बोलता है, 356 क्या बोलता है, स्टेट इमरजेंसी के बारे में समझ लिया। तो स्टेट इमरजेंसी तो क्लियर हो गया। और स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों को बताया था जो इमरजेंसी है वो आपको तीन प्रकार की देखने को मिलेगी, नेशनल, स्टेट और उसके बाद यहाँ पर फाइनेंशियल। तो स्टेट तो आपने कवर कर ली। अब बात करते हैं नेशनल इमरजेंसी क्या होती है। नेशनल इमरजेंसी आपको आर्टिकल 352 के अंदर मेंशन देखने को मिलेगी। नेशनल इमरजेंसी कब लगाई जाती है? जब कोई वॉर हो रही हो, ठीक है, कोई युद्ध हो गया हो या एक्सटर्नल अग्रेशन हो रहा हो या कोई आर्म्ड रेबेलियन का एग्रेशन देखने को मिल रहा है, तो इसके बेसिस पर यहाँ पर नेशनल इमरजेंसी लगाई जाती है। जो हमारा संविधान है वो क्या करता है, यहाँ पर वो यहाँ पर लागू होता है और उसके बाद यहाँ पे घोषणा की जाती है कि बिल्कुल एक इमरजेंसी की ज़रूरत है, कुछ इस प्रकार के, जो कि नेशनल लेवल पर यहाँ पर इंप्लीमेंट की जाएगी। अब नेशनल इमरजेंसी के बारे में कौन से आर्टिकल में चीज़ें मेंशन्ड है, आर्टिकल 352 के अंदर आपको सारी चीज़ें मेंशन देखने को मिलेंगी। एक प्रेसिडेंट जो है वो नेशनल इमरजेंसी को डिक्लेयर कर सकता है जब इंडिया की सिक्योरिटी काफ़ी खतरे में होगी। सिक्योरिटी कैसे खतरे में पहुंच सकती है? कोई वॉर हो रहा हो, एक्सटर्नल अग्रेशन हो रहा हो या आर्म्ड रिबेलियन के थ्रू ये सारी सिक्योरिटी को काफ़ी बड़ा खतरा है, तो उसके बेसिस पर प्रेसिडेंट क्या कर सकता है, आर्टिकल 352 का यूज कर कर नेशनल इमरजेंसी को डिक्लेयर कर सकता है। क्लियर हुआ? ये आपको ध्यान रखना है। तो नेशनल इमरजेंसी क्या होती है, क्लियर हो चुका है। अब देखो ये भी ध्यान रखना, जो नेशनल इमरजेंसी है इसको हम लोग जब कोई युद्ध होता है जब डिक्लेयर करते हैं तो इसको हम लोग एक्सटर्नल इमरजेंसी बोलते हैं, या फिर कोई आर्म्ड रिबेलियन के केस में हम लोग इसको इंटरनल इमरजेंसी बोलते हैं। और यहाँ पर ये जो आर्म्ड रिबेलियन वाला केस है ना, इसको लाया गया था फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से, ये भी आप लोग ध्यान रख सकते हो। क्लियर हुआ? इससे पहले यहाँ पर इसको इंटरनल डिस्टर्बेंस के नाम से ही जाना जाता था। ये एक बेसिक सी इंफॉर्मेशन है। तो आपने नेशनल इमरजेंसी को समझ लिया, स्टेट इमरजेंसी को समझ लिया। अब बात करते हैं जो हमारी लास्ट वाली इमरजेंसी है, फाइनेंशियल इमरजेंसी। अब फाइनेंशियल इमरजेंसी के बारे में आपको आर्टिकल 360 के अंदर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर क्या होता है, अगेन प्रेसिडेंट यहाँ पर प्रोक्लेम करेंगे फाइनेंशियल इमरजेंसी को अगर उनको सेटिस्फैक्शन मिलता है कि हाँ हमारा जो कंट्री है इंडिया की स्टेबिलिटी, जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है वो यहाँ पर हिट हुई है बुरी तरह से, तो इसके बेसिस पर मतलब हमारी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को काफ़ी बड़ा खतरा है, तो इसके बेसिस पर यहाँ पर ये फाइनेंशियल इमरजेंसी को लागू किया जाता है। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर आपको इमरजेंसीज के बारे में अच्छे से क्लियर हो चुका है। बाकी मैंने आप लोगों को नेशनल इमरजेंसी और प्रेसिडेंट रूल के बीच का क्या डिफरेंस है वो भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जो नेशनल इमरजेंसी है वो कब लगती है? जब कोई वॉर होता है, एक्सटर्नल अग्रेशन होता है, आर्म रेबेलियन होता है, तो नेशनल इमरजेंसी लगाई जाती है। प्रेसिडेंट रूल क्या है? जब कोई राज्य संविधान को फॉलो नहीं कर रहा है या फिर राज्य का कोई गवर्नर है, जो कि मैंने अभी आप लोगों को थोड़ी देर पहले बताया, वही वाली बात है, ठीक है। तो अब यहाँ पर प्रेसिडेंट रूल लगा देते हैं। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है इसके अंदर छुपी हुई, वो उसकी वजह से मैंने यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इस पिक्चर को लगाया है। वो इंपॉर्टेंट बात क्या है इसको समझना, वो यह है, मान लो कभी नेशनल इमरजेंसी लगी तो नेशनल इमरजेंसी में क्या होगा, जो पार्लियामेंट है पार्लियामेंट के पास सारी पावर आ जाएगी, पार्लियामेंट अपने हिसाब से कानून को बनाएगा, किसी भी स्टेट सब्जेक्ट्स को लेकर जितने भी कानून होंगे उस सब के ऊपर पार्लियामेंट काम करने वाला है, ठीक है। जो ये पावर वाली जो आप कह सकते हो पूरी की तरह से जो भी मतलब जो कानून बनाने की पावर है ये किसी और दूसरे बॉडी या किसी दूसरे अथॉरिटी को नहीं मिलती है नेशनल इमरजेंसी के कंडीशन में। लेकिन जब प्रेसिडेंट रूल होता है, यानी कि स्टेट के अंदर इमरजेंसी लगाई गई, तो इसमें पार्लियामेंट तो क्या कर सकता है, पार्लियामेंट कानून बना सकता है, साथ ही साथ पार्लियामेंट यहाँ पर ये जो पावर है कानून बनाने वाली ये प्रेसिडेंट को दे सकता है या प्रेसिडेंट के अलावा कोई दूसरी अथॉरिटी को भी यहाँ पर दिया जा सकता है। ये एक छोटा सा डिफरेंस है, क्लियर हुआ। उसके बाद यहाँ पर नेशनल इमरजेंसी और स्टेट इमरजेंसी को लेकर और भी काफ़ी सारे डिफरेंसेस आपको देखने को मिलेंगे, मैंने आपको इसके बारे में बता दिया है, ये तो आप लोगों ने क्लियर कर लिया है। उसके बाद ये भी आप लोगों को क्लियर हो चुका है, ये जो मैं पढ़ा चुका हूँ वो चीज़ें सब क्लियर हो चुकी हैं। अब यहाँ पर ये वाला जो पॉइंट है ये बिल्कुल अलग है, ठीक है, इसकी वजह से यहाँ पर इसको लगाया गया। ये वाला पॉइंट क्या है, ये वाला पॉइंट, इसमें क्या बोला गया, जब नेशनल इमरजेंसी लगती है तो नेशनल इमरजेंसी में जो फंडामेंटल राइट्स हैं सिटीजन्स के पास उनके ऊपर एक बहुत बड़ा अफेक्ट होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो सस्पेंड होते हैं कब, नेशनल इमरजेंसी वाली कंडीशन में। लेकिन कभी स्टेट इमरजेंसी जो लगती है वहां पर फंडामेंटल राइट्स के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं होता, आपके पास अपने जो मूल अधिकार हैं, जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो आपके पास अवेलेबल हैं। क्लियर हुआ? तो ये यहाँ पर एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर हम लोग उसी टॉपिक पर आ रहे थे वैसे तो, कि अगर नेशनल ये जो इमरजेंसी है, इन इमरजेंसी की कंडीशन में फंडामेंटल राइट्स के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है हम लोग उसको कवर करेंगे। तो ये आर्टिकल 358 और 359 के अंदर बताया गया। आर्टिकल 358 और 359 में बताया कि भाई फंडामेंटल राइट्स के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा इन इमरजेंसी की कंडीशन में। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है, बताया गया भाई आपके फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड हो जाएंगे, जो कि आर्टिकल 19 के अंदर मेंशन्ड है, अगर नेशनल इमरजेंसी वाली सिचुएशन बनती है तो। तो नेशनल इमरजेंसी जैसी आएगी तो क्या होगा, जो आपके छह फंडामेंटल राइट्स हैं वो यहाँ पर आपके आप कह सकते हो सस्पेंड हो जाएंगे। मतलब हक आपके पास है, आप उनको चैलेंज नहीं कर सकते कहीं पर भी, बस सिंपल सी बात यह है। तो ये ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाते हैं। बाकी जो स्टेट इमरजेंसी वाली कंडीशन है वहां पर आपके फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड नहीं होते हैं। I hope आपको काफ़ी अच्छे से ये पूरा का पूरा इमरजेंसी वाला इमरजेंसी प्रोविजन का जो चैप्टर है पूरा समझ में आ चुका है। ये अलग से एक पूरा चैप्टर है और मैंने आपको पॉलिटी का पूरा ये चैप्टर कवर करवा दिया है। ठीक है, यहाँ पर आप लोग देख पाओगे, मैं आपको एक बार फटाफट ओवरव्यू दे देता हूँ क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पॉलिटी के अंदर चीज़ें थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स हो जाती हैं। अगर हम लोग बार बार पढ़ते हैं ना, एक दो बार और देख लेंगे तो ये चीज़ें रट जाती हैं। ठीक है, अब यह है कि हमने पढ़ लिया, अब इसको एक बार और आप लोग कवर कर लोगे, पीडीएफ से आप लोग पढ़ लोगे तो आपको यहाँ पर ही रट जाएगा। तो हमने क्या करा, इमरजेंसी प्रोविजंस को देखा। इमरजेंसी प्रोविजंस के बारे में पहले हमने इमरजेंसी को समझा, इमरजेंसी प्रोविजंस कहाँ पर मैंशनड है ये हमने समझा।
उसके बाद तीन प्रकार की आपको इमरजेंसीज देखने को मिलती हैं। कहाँ कहाँ पर मेंशन है? आर्टिकल 352, 356 और 360 के अंदर मेंशन है। 355 क्या, सॉरी हाँ 355 क्या बोलता है हमने उसको समझा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोगों ने ये समझा कि 355 और 356 क्या है, यहाँ पे प्रेसिडेंट रूल क्या होता है वो हम लोगों ने समझा। इस पिक्चर के माध्यम से मैंने आपको समझाया कैसे प्रेसिडेंट रूल लगता है, नेशनल इमरजेंसी और स्टेट इमरजेंसी के बीच में क्या डिफरेंस होता है, फिर नेशनल इमरजेंसी आखिरकार होती क्या है, स्टेट इमरजेंसी क्या होती है, फाइनेंशियल इमरजेंसी क्या होती है, फंडामेंटल राइट्स के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ता है इन इमरजेंसी की कंडीशंस में, ये हम लोगों ने समझ लिया। क्लियर हुआ? आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर, ठीक है। ये जो नेक्स्ट आर्टिकल है बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाला है। यहाँ पे बात की गई है इंपॉर्टेंट डे के बारे में। अब ज़बरदस्त क्यों होने वाला है मैं आपको थोड़ी देर बताऊंगा। देखो कल 27 मार्च थी, सॉरी परसों 27 मार्च थी, तो परसों 27 मार्च को यहाँ पर वर्ल्ड थिएटर डे सेलिब्रेट किया गया था। अब वर्ल्ड थिएटर डे सेलिब्रेट क्यों किया गया था मैं आपको बताता हूँ। वर्ल्ड थिएटर डे सेलिब्रेट करते हैं हम लोग 27 मार्च को, पूरे दुनिया भर में सेलिब्रेट किया जाता है। लगभग 1962 से रेगुलरली सेलिब्रेट कर रहे हैं ताकि जो थिएटर की इंपॉर्टेंस है इसका ये सबको पता चल सके, क्योंकि थिएटर की इंपॉर्टेंस खोती जा रही है तो उसको अवेयर करने के लिए, उसके बारे में यहाँ पर लोगों को जागरूक करने के लिए ये हम लोग दिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं, ठीक है। अगर हम लोग बात करें तो इस आर्टिकल को मैंने इंपॉर्टेंट क्यों बोला, इंपॉर्टेंट नहीं मतलब कि इंटरेस्टिंग क्यों बोला, यहाँ पर आप देख पाओगे इस चैनल पर जो ये Deepak Yadav Education वाला यूट्यूब चैनल है, इस चैनल पर सबसे पहला वीडियो जो मैंने अपलोड किया था वो 27 मार्च को ही किया था। 27 मार्च 2020 में मैंने अपलोड किया था वर्ल्ड थिएटर डे, ठीक है। वर्ल्ड थिएटर डे क्या होता है उसको लेकर मैंने यहाँ पर कुछ चीज़ें अपलोड करी थी और मतलब कि तब से लगातार चल रहा है। और उसके बाद यहाँ पर थोड़ा बहुत कंटिन्यू किया, फिर उसके बाद The Hindu Newspaper का डिस्कशन डाला, dailycurrentaffairs डाला, बीच में थोड़ा बहुत आर्ट एंड कल्चर डाला था, ठीक है। फिर उसके बाद उसको भी रोक दिया था। फिर उसके बाद हमने Current Affairs के ऊपर मेजरली फोकस किया। और यहाँ पर सबसे पहली बात तो आप लोगों को मैं thank you बोलना चाहूँगा कि आप लोगों की साइड से इतना ज़्यादा सपोर्ट मिला है कि यहाँ पर हम लोग दो साल में कुछ इस प्रकार से आगे आ चुके हैं, ठीक है, अपने चैनल को लेकर। और मतलब हम लोगों का मतलब जो The Hindu Newspaper का डिस्कशन है वो काफ़ी हद तक लोग जानते हैं, काफ़ी सारे लोग पहचान चुके हैं हमारे डिस्कशन को। तो ये सब आप लोगों की वजह से हुआ है, तो उसके लिए यहाँ पर सबसे पहली बात आप सभी लोगों को बहुत बड़ा thank you. आगे आते हैं अपने अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। इसको आप लोग सिंपली रिलेट कर सकते हो जीएस पेपर टू हेल्थ से। यहाँ पे बात की गई है लेड के बारे में। लेड यहाँ पर एक पॉइजनस केमिकल एलिमेंट है, ठीक है। अब क्या हुआ, बहुत सारे हजारों बच्चों के खून के अंदर ये लेड पाया गया है, इसी वजह से ये आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाने वाला है। अगर हम लोग कुछ इशूज़ को देखें तो हुआ क्या है, यहाँ पर आप देख पाओगे डाउन टू अर्थ का आर्टिकल है। डाउन टू अर्थ एक one of the most important source है हमारे Current Affairs के लिए। तो यहाँ पे बोला गया भाई यहाँ पर क्या हुआ, जो लेड का बहुत ज़्यादा लेवल बढ़ता हुआ नज़र आया है हज़ारों बच्चों के खून के अंदर, ये बात है जाम्बिया की, ठीक है। जाम्बिया के अंदर काबवे माइन है, इस खदान के अंदर यहाँ पर ये चीज़ें देखने को मिली हैं। जाम्बिया कहाँ पर है तो आप लोग ये देख पाओगे, ये रहा जाम्बिया, ये आपको अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर देखने को मिलेगा। इसके आसपास कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं, ऊपर आपको डीआरसी मतलब डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, इसके ऊपर इधर तांजानिया, देन इधर मालावी, देन मोजाम्बिक, देन इधर Zimbabwe, then Botswana, then Namibia, then Angola. ये कंट्रीज आपको इसके आसपास देखने को मिल जाती हैं। क्लियर हुआ? और काबवे वाला रीजन कहाँ पर है? वो इस वाले रीजन, ये यहाँ पे है, बीचों बीच में है, तो इस वाले रीजन के बारे में चर्चा की जा रही है। लेड आपको इस प्रकार से ब्लैक कलर का देखने को मिलता है, ठीक है, ये होता है लेड, ठीक है, क्लियर हुआ। तो लेड अभी क्या होता है मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। पहले हम लोग समझते यह हैं कि लेड आखिरकार इतना खतरनाक क्यों है। देखो, जो लेड पॉइजनिंग है बहुत ज़्यादा खतरनाक है। अगर यहाँ पर बॉडी के अंदर कुछ ज़्यादा मात्रा में लेड पहुँच जाता है तो इसकी वजह से हमारे बॉडी का सिस्टम पूरी तरह से डैमेज होता है। खासकर यहाँ पर थकान हो रही है, पेट में दर्द हो रहा है, नौसिया, डायरिया, भूख लगना कम हो जाता है, एनीमिया वाली कंडीशन मतलब कि आयरन की कमी हो जाती है, ब्लड की कमी हो जाती है। जो हमारे गम्स होते हैं, यानी कि आप कह सकते हो जो हमारे माउथ के अंदर गम्स हैं वहाँ पर ब्लैक कलर की, डार्क कलर की लाइन बन जाती है। प्लस उसके बाद मसल पैरालिसिस और उसके साथ साथ यहाँ पर हमारी जो बॉडी है उसके अंदर काफ़ी बड़ी वीकनेस देखने को मिलती है। तो ये सारी हार्मफुलनेस होती है इस लेड की वजह से। और ख़ासकर जो बच्चे हैं छः साल के आसपास के हैं, इनको सबसे बुरी तरह से यहाँ पर अफेक्ट करता है ये लेड। उनके मेंटल और फिजिकल डेवलपमेंट को पूरी तरह से हिट करता है, ऐसा यहाँ पर बताया गया है। और बहुत सारी कंडीशन में ऐसा देखने को मिलता है कि इस लेड के ज़्यादा कंजम्पशन की वजह से डेथ भी हो जाती है। और यही लेड का जो एक्सपोजर है इसकी वजह से यहाँ पर anaemia, hypertension, impairment, immunotoxicity, toxicity, ये सारी चीज़ें हम लोग देख पाते हैं, ठीक है, आप लोग देख पाओगे। तो ये मतलब कितनी खतरनाक चीज़ है, आई होप आप लोग समझ गए होंगे। अगर हम लोग लेड के बारे में बात करते हैं, पहले तो पीरियोडिक टेबल आप लोग कवर करोगे। पीरियोडिक टेबल में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर आपको ये लेड नजर आएगा। अब इसमें जब आप पढ़ोगे किसी भी केमिकल एलिमेंट के बारे में तो बस खाली इसका एटॉमिक नंबर, सिंबल के बारे में ध्यान रखना। जो ये लेड है इसका एटॉमिक नंबर, सॉरी इसका सिंबल है पीबी और इसका एटॉमिक नंबर है 82 और इसका एटॉमिक वेट है 207.2। ये आप लोग ज़रूर ध्यान रख सकते हो क्योंकि क्वेश्चंस यहाँ पर प्रीलिम्स में बन जाते हैं। तो लेड पॉइजनिंग मैंने आपको बता दिया, लेड की वजह से क्या क्या दिक्कतें देखने को मिलती हैं। जो आईक्यू लेवल है वो काफ़ी डाउन हो जाता है, ब्रेन के अंदर काफ़ी बुरा असर पड़ता है, आईक्यू लेवल डाउन हो गया, लर्निंग डिसेबिलिटीज़ देखने को मिलेंगी, बिहेवियर के अंदर काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ जाएंगी, सुनने में काफ़ी परेशानी होगी। बॉडी के अंदर बात करें जो मास्कुलर ग्रोथ होती है, जो मसल्स हैं वो बहुत ज़्यादा कम होने लगती हैं, नर्वस सिस्टम डैमेज होने लगता है, प्लस जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं वो यहाँ पर डैमेज होने लगते हैं, यानी जो स्पर्म काउंट है वो काफ़ी लो हो जाता है, स्पर्म डैमेज हो जाता है। उसके बाद किडनीज के बारे में बात करें तो किडनी के अंदर इंपेयरमेंट और डैमेज देखने को मिलता है, ब्लड में एनीमिया देखने को मिलेगा, ब्लड यहाँ पर बॉडी के अंदर कम हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें लेड की वजह से होती हैं। वही चीज़ें आपको यहाँ पर अगले पिक्चर में भी देखने को मिल जाएंगी। अब बात करते हैं लेड आखिरकार पाया कहाँ जाता है, लेड है क्या, आपने ये तो समझ लिया। लेड की बात करें तो आपको ये अर्थ क्रस्ट में नेचुरली भी देखने को मिलता है। ये एक टॉक्सिक मेटल है, एक जहरीला मेटल देखने को मिलता है जो कि अर्थ के अंदर पाया जाता है।
अगर यहाँ पर बॉडी के अंदर बात करें ये चला जाए ज़्यादा मात्रा में, जो यहाँ पर अवेलेबल है वो है, लेकिन अगर ज़्यादा मात्रा में जाता है तो डेफिनेटली ये बहुत सारे डैमेज करता है, जैसा आप लोगों ने थोड़ी देर पहले ही पढ़ लिया है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और है, ये जो लेड का डैमेज है इसको हम लोग रोक सकते हैं, इसको रोका जा सकता है, प्रिवेंटेबल है, ऐसा यहाँ पर देखने को मिलता है। अब लेड की वजह से यहाँ पर क्या क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं उसको लेकर हमारे पास कुछ रिपोर्ट्स है, उन रिपोर्ट्स का हमारे पास कुछ डेटा है। According to Institute for the Health Metrics and Evaluation IHME, इनके अकॉर्डिंग बात करें तो 2019 के अंदर लेड की वजह से लगभग 9 लाख के आसपास डेथ हुई थी और 21.7 million years of healthy life lost हुआ था। मतलब अच्छे खासे लोग थे जिनके अंदर डिसेबिलिटी हो गई, कहीं ना कहीं यहाँ पर आप कह सकते हो डिसेबल पर्सन होगा, उनके कोई कोई ना कोई बॉडी पार्ट काम करना बंद कर गया। तो ये यहाँ पर कंडीशन हुई है लेड की वजह से। और ये जो कंडीशन हुई है कहाँ पे हुई है, सबसे ज़्यादा ये जो आ, मतलब आप बर्डन देख पाओगे लो इनकम और मिडिल इनकम कंट्रीज़ के अंदर पड़ा है। मतलब कुछ ऐसी कंट्रीज़ जहाँ पर कुछ फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी है नहीं, वहाँ पर ये लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं। ठीक है, क्लियर हुआ। अब बात करते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के रिस्पॉन्स के बारे में इस लेड को लेकर। ये जो लेड है मैंने आपको बताया एक मेजर केमिकल है देखने को मिलता है। अगर हम लोग बात करें टॉप टेन केमिकल्स में से एक सबसे खतरनाक केमिकल है जो कि पब्लिक हेल्थ के लिए काफ़ी चिंता वाली बात है, ऐसा डब्ल्यू एच ओ ऑलरेडी बोल चुका है। डब्ल्यू एच ओ ने यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम को ज्वाइन किया था ताकि वो क्या कर सके, global alliance to eliminate lead paint कर सके। मतलब कि जो लेड पेंट होता है, जो पेंट होता है उसके अंदर भी लेड का इस्तेमाल होता है, उसको कम करने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए बेसिकली यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ ने यूनेप को ज्वाइन किया था। क्लियर हुआ। बाकी अगर हम लोग बात करें जो ये लेडेड पेंट होता है, ऐसा पेंट जिसके अंदर लेड देखने को मिलता है, ये भी आपको बहुत सारे देशों में देखने को मिलेगा और ये सबसे ज़्यादा खतरनाक है, इसकी वजह से भी काफ़ी लोग सफ़र कर रहे हैं। जो डब्ल्यू एच ओ है ये बेसिकली एक पार्टनर है प्रोजेक्ट के अंदर, और वो किसका पार्टनर है, डब्ल्यू एच ओ जी ई एफ का पार्टनर है। जी ई एफ क्या है, यह है ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी जो कि एनवायरनमेंट के लिए काम करता है। तो डब्ल्यू एच ओ इसने इसके साथ पार्टनरशिप करी है एक प्रोजेक्ट के अंदर में, जहां पर मेजर मकसद यह है कि लगभग 40 कंट्रीज के अंदर यहाँ पर ये लेड पेंट को कंट्रोल करेंगे, जो लेड पेंट है उसको यहाँ पर खत्म करने वाले हैं। ये जी ई एफ क्या है जिसके साथ डब्ल्यू एच ओ पार्टनरशिप कर रहा है, ये मैंने आपको बताया ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी है जिसको बनाया गया था 1992 रियो अर्थ समिट के टाइम पर। डायरेक्टली क्वेश्चन बन जाते हैं कि इसको कब बनाया गया, तो आप लोग इसके बारे में ज़रूर ध्यान रख सकते हो। तो एनवायरनमेंट को ध्यान में रखते हुए इस पर्टिकुलर बॉडी को बनाया गया था। अब बात करते हैं लेड को लेकर भारत का क्या स्टैंड देखने को मिलता है। Ministry of Environment Forest and Climate Change ने एक नोटिफिकेशन पास किया है जिसका नाम है regulation on lead content in household and decorative paints rules 2016।
ये यहाँ पर पास किया गया है किसके through? Ministry of environment and forest climate change के थ्रू। इनका मेजर मकसद यही है कि हम लोग लेड को ऊपर पूरी तरह से रोक लगा दें, मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर, उसके व्यापार के ऊपर, इंपोर्ट के ऊपर, एक्सपोर्ट के ऊपर, ठीक है, या फिर डेकोरेटिव पेंट्स के अंदर जो लेड का इस्तेमाल हो रहा है उसको हम लोग रोक दें। तो ये बेसिकली भारत सरकार आज के टाइम पर फोकस कर रही है, क्योंकि अपने आप में काफ़ी कंसर्न है इसका, तो आप लोग इसके बारे में समझ गए होंगे एक एक बात। I hope आपको क्लियर हो चुका है। क्लियर हो चुका है तो फटाफट वीडियो पर लाइक का बटन है, आपको याद नहीं हो तो यहाँ पर दबा देना और 2000 लाइक्स पहुँचा देना। अगले आर्टिकल पर आते हैं। थर्ड आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। जीएस पेपर थ्री के अंदर स्पेस टेक्नोलॉजी का आपको टॉपिक देखने को मिलता है। बहुत ज़बरदस्त टॉपिक है। आपने थंबनेल देखा है ना, वो इसी के ऊपर है। एंग्री बर्ड का थंबनेल क्यों लगा है वो भी आपको बताऊंगा। यहाँ पे बात की गई है जी सैट सेवन बी सैटेलाइट के बारे में। Indian Express पर एक्सप्लेन सेक्शन पर इन्होंने साइंस एंड टेक के पर्सपेक्टिव से इस आर्टिकल को समझाया। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे एक्सप्लेन सेक्शन पर इन्होंने बताया। तो हुआ क्या, जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है इन्होंने एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी दिया जी सैट सेवन बी को, मतलब ये जो सैटेलाइट है इसको हम लोग ला रहे हैं। सैटेलाइट जो है बेसिकली ये डेडिकेट किया जाएगा हमारी इंडियन आर्मी के लिए। इंडियन आर्मी इस सैटेलाइट का बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करेगी। इंडियन आर्मी को कम्युनिकेशन के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है इस सैटेलाइट के माध्यम से, जिसका नाम है जी सैट सेवन बी। ध्यान रखना, फिर से बोल रहा हूँ जी सैट सेवन बी। बार बार इसके ऊपर मैं जोर क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि जी सैट की पूरी सीरीज है जी सैट सेवन, सेवन ए, तो कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है। इसी वजह से मैं आप लोग को जी सैट सेवन बी करके यहाँ पर इसके ऊपर बता रहा हूँ। तो अभी क्या है, भारत के पास जब हम लोग बात करते हैं मिलिट्री सैटेलाइट्स की, मतलब ऐसी सैटेलाइट्स जिससे यहाँ पर हमारी मिलिट्री को हेल्प मिले, तो उस टाइप के जो सैटेलाइट हैं वो भारत के पास सिर्फ और सिर्फ आपको दो डेडिकेटेड मिलिट्री सैटेलाइट्स देखने को मिलती हैं। एक है जी सैट सेवन जिसका नाम रुक्मिनी है, दूसरा है जी सैट सेवन ए जिसका नाम एंग्री बर्ड दिया है। जो जी सैट सेवन रुक्मिनी वाला है ये इंडियन नेवी के लिए है और जी सैट सेवन ए वाला जो है वो इंडियन एयरफोर्स के लिए है। नाउ अब जो ये नई वाली सैटेलाइट है यह है जी सैट सेवन बी, ये हमारी इंडियन आर्मी के लिए है। तो सिंपल सा है, यहाँ पर ध्यान रखने में कोई भी इतनी प्रॉब्लम होने वाली नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आपको सिर्फ याद रखना है जी सैट क्या है, सेवन वाला है, सेवन वाला हमारा जो है इंडियन नेवी के लिए है, सेवन ए वाला जो है ये हमारी एयरफोर्स के लिए है और सेवन बी वाला जो है वो हमारी इंडियन आर्मी के लिए है। ठीक है, तो याद रखना काफ़ी आसान बन जाता है। तो जी सैट सेवन बी पर हम लोग बिल्कुल लास्ट में आएंगे। पहले हम लोग ये अपनी सारी सीरीज को कवर करते हैं, जी सैट सेवन क्या है, सेवन ए क्या है, क्योंकि ये भी क्लियर हो जाएंगे ना तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। कोई भी क्वेश्चन आता है प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से तो उसको आप लोग बहुत आराम से सॉल्व कर पाओगे। ये जो जी सैट सेवन वाली सैटेलाइट है, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इन सैटेलाइट्स को पूरी तरह से डेवलप किया गया है इसरो के through. Indian space research organisation, obvious सी बात है स्पेस रिलेटेड काम ज़्यादातर हमारा इसरो ही करता है। अब बेसिकली इस सैटेलाइट का मेजर पर्सपेक्टिव यह है कि हम लोग क्या कर सकें, डिफेंस सर्विसेज में जो कम्युनिकेशन की ज़रूरत है वो लेकर सकें।
देखो मुद्दा यह है ना कि आज के टाइम पर हम लोग अगर हमारी मिलिट्री को कम्युनिकेट करना है, क्योंकि वो जो कम्युनिकेशन है वो एक सेफ कम्युनिकेशन होना चाहिए, तो अगर वो बातचीत करनी है तो उस बातचीत के लिए, उस कम्युनिकेशन के लिए हम लोग अभी बाहर विदेशी सैटेलाइट का इस्तेमाल कर रहे थे। तो अब यहाँ पर फोकस रखा गया कि भाई हम लोग अब विदेशी सैटेलाइट का इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हम किसी दूसरे कंट्री का सैटेलाइट इस्तेमाल कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं हमारी जो मिलिट्री के बीच में कम्युनिकेशन हो रही है वो सेफ नहीं है। इसी वजह से जी सैट सेवन वन को जी सैट सेवन को लॉन्च किया गया था। ये बेसिकली यहाँ पर हमारी इंडियन नेवी की कम्युनिकेशन नीड्स को फुलफिल करेगा और जी सैट सेवन का ही नाम रुक्मिनी है और ये क्या करेगा मैंने आपको बता दिया, कम्युनिकेशन नीड्स को पूरा करेगा हमारे मिलिट्री के लिए। ये भारत का पहला मिलिट्री सैटेलाइट है। पहला क्वेश्चन, भारत का पहला military satellite G sat seven है। जी सैट सेवन सैटेलाइट को लॉन्च किया गया था अगस्त 2013 के अंदर। कहां से लॉन्च किया था इसको? एरियाने फाइव ई सी ए रॉकेट से लॉन्च किया गया था, फ्रेंच गुआना से। तो ये एरिया है, यहां से हम लोगों ने लॉन्च किया था। इस सैटेलाइट का जो वजन है वो लगभग 2650 किलोग्राम्स का था, ठीक है। अब उसके बाद हमारे पास दूसरा आता है जी सैट सेवन ए। तो सेवन वाले में का बारे में आपने पढ़ लिया, हमारी किसके लिए है, इंडियन नेवी के लिए। अब बात करते हैं सेवन ए के बारे में। जो सेवन ए है बेसिकली इसको लॉन्च किया गया था 2018 के अंदर। कहां से लॉन्च किया? आंध्र प्रदेश के सतीश धवन स्पेस सेंटर श्री हरिकोटा से। ये जो सैटेलाइट है बेसिकली ये यहाँ पर हेल्प करता है कि हम लोग क्या कर सकें, हमारा जो पूरी तरह से एयर फोर्स है, इंडियन एयर फोर्स को यहाँ पर हेल्प कर सके। इंडियन एयर फोर्स के यहाँ पर कम्युनिकेशन लेवल के ऊपर ये काम कर सकता है, ठीक है। या फिर इंडियन एयरफोर्स को ही अर्ली वार्निंग दे सके, उनको कंट्रोल अर्ली वार्निंग के साथ साथ यहाँ पर जो कंट्रोल एयरक्राफ्ट है उसके अंदर मदद कर सकता है। तो ये यहाँ पर इसी पर्सपेक्टिव से हमने मतलब हमारी इंडियन एयरफोर्स को हेल्प करने के लिए जी सैट सेवन ए को लॉन्च किया। जो जी सैट सेवन ए है ये बेसिकली हेल्प करेगा किस चीज़ में, ये इंडियन एयरफोर्स को तो हेल्प देगा, साथ ही साथ जो अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स होते हैं, मतलब कि जो ड्रोन्स वगैरह होते हैं, यहाँ पर भी एक बहुत बड़ी हेल्प मिलने वाली है। क्लियर हुआ? तो जी सैट सेवन ए के बारे में आई होप आप लोग समझ गए होंगे, जी सैट सेवन के बारे में समझ गए होंगे। नाउ अब जो चर्चा में है वो है जी सैट सेवन बी, ये हमारी इंडियन आर्मी के लिए है। तो अभी तक हमारी इंडियन आर्मी के लिए कोई भी ऐसा पर्टिकुलर सैटेलाइट नहीं था। अभी तक जो हमारी इंडियन आर्मी है वो अभी जी सैट सेवन ए प्लस और दूसरी दूसरी सैटेलाइट्स के ऊपर डिपेंडेंट थी। हम लोग बहुत सारे बाहर की कंट्रीज़ के सैटेलाइट्स के ऊपर डिपेंडेंट थे, उनका यूज़ कर रहे थे, जो कि हमारे लिए सेफ नहीं हो सकता था। कम्युनिकेशन का ब्रीच यहाँ पर देखने को मिल सकता था। तो इसी वजह से ये सब चीज़ें देखते हुए मिलिट्री ग्रेड सैटेलाइट को यहाँ पर लॉन्च किया गया है। ये यहाँ पर क्या करेगा, कम्युनिकेशन सपोर्ट प्रोवाइड करवाएगा हमारी आर्मी को, कम्युनिकेशन नीड्स पूरी करेगा हमारी आर्मी की।
क्लियर हुआ? तो ये बहुत सिंपल सी चीज़ थी, आई होप आपको क्लियर हो चुका होगा। अच्छा, हम लोगों को ये इतनी ज़्यादा आवश्यकता क्यों पड़ रही है? इसकी आवश्यकता इसलिए पड़ रही है क्योंकि ये जो सैटेलाइट है ना, इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होने वाला है भारत भारत की आर्मी के लिए, क्योंकि आज के टाइम पर हमारे लिए जो थ्रेट है वो यहाँ पर पाकिस्तान और चाइना एक बहुत बड़ा थ्रेट निकल कर आता है, ठीक है। अब ये दोनों कंट्रीज हमारे लिए थ्रेट है, तो ऑब्वियस ही बात है इन दोनों कंट्रीज के साथ जो को हमारा जो बॉर्डर शेयर हो रहा है काफ़ी लंबा चौड़ा, तो उन बॉर्डर्स के ऊपर डिस्प्यूट रहते हैं। तो उन बॉर्डर्स के ऊपर जो डिस्प्यूट हैं उनको रिजॉल्व करने में, हमारी इंडियन आर्मी को और ज़्यादा मजबूत करने में ये सैटेलाइट बहुत ज़बरदस्त तरीके से हम लोगों की मदद करने वाला है। क्लियर हुआ? आई होप आप लोगों को सारी बातें अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं। चलो आते हैं अगले आर्टिकल पर। तो नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है वर्ल्ड वाटर डे 2022 के बारे में। यहाँ पे हम लोग बेसिकली कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कवर करेंगे, कोई फालतू बात करेंगे नहीं, काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इस आर्टिकल को मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति मतलब पीआईबी के अंदर डायरेक्टली कवर किया गया है। पीआईबी एक one of the most important source हमारे करंट अफेयर के लिए। तो अभी जो वर्ल्ड वाटर डे है ये सेलिब्रेट किया गया कब? 22 मार्च को। अब इस वर्ल्ड वाटर डे के टाइम पर इन्होंने क्या किया, जो यूनेस्को है, यूनेस्को मतलब United Nation Education Scientific Cultural Organisation, UNESCO और कुछ और यहाँ पर इसके पार्टनर्स हैं, इन्होंने तीन एनिमेटेड फिल्म्स को लॉन्च किया। एच टू ओ ओ ओ करके, मतलब एच टू ओ इनिशिएटिव के अंदर में ये तीन एनिमेटेड फिल्म्स को लॉन्च किया है। यहाँ पर बेसिकली मेजर मकसद है कि पानी के बारे में अवेयरनेस फैलाई जा सके। तो ये जो एनिमेटेड फिल्म्स हैं इन सबको यहाँ पर पूरी तरह से लॉन्च किया गया यूनेस्को के थ्रू, कब? जुलाई 2021 के अंदर में। ये आपको ध्यान रखना है। इन्होंने यहाँ पर मतलब पार्टनरशिप करी है national mission for clean Ganga के साथ में, और भी बहुत सारी जगह पर पार्टनरशिप करने के बाद इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया। ये जो एच टू ओ वाला इनिशिएटिव है ये अपने आप में एक यूनिक प्रोग्राम है जो कि इंडियन स्कूल स्टूडेंट्स के लिए बना हुआ है, क्लास एट से लेकर मतलब क्लास वन से लेकर एट तक के बच्चों के लिए। इसका मेजर ऑब्जेक्टिव क्या है? मेजर ऑब्जेक्टिव है कि जागरूकता फैलाना कि भाई आज के टाइम पर जो पानी है वो कितना कम अवेलेबल है, इसका प्रॉपर यूज़ हो सके, इसको एक प्रोटेक्शन मिल सके, इसको हम लोग बचा सकें, एक्सप्लॉयटेशन से रोक सकें। तो इन सब चीज़ों के बारे में बताने का मेजर मकसद है इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव का। इसकी मांग यह है कि हम लोग स्टूडेंट्स को यहाँ पर बता सकें, उनको खुद का एक्सपीरियंस दिला सकें, प्लस वो लोग यहाँ पर एनवायरनमेंट के प्रोटेक्शन की तरफ आगे बढ़ सकें। क्लियर हुआ? तो ये काम यूनेस्को के थ्रू किया गया। तो यूनेस्को के बारे में जान लो क्योंकि डायरेक्टली प्रीलिम्स में आपसे क्वेश्चन बन सकता है। जब हम लोग बात करते हैं यूनेस्को की, तो यूनेस्को का फुल फॉर्म आपको मैं बता ही चुका हूँ। यूनेस्को जो ये प्रोग्राम है ये कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूशन देता है हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के अंदर। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की जब हम बात करते हैं तो हमारे पास टोटल सत्रह गोल हैं जो कि हमें 2030 तक अचीव करने हैं। तो इन गोल्स को अचीव करने में हमारे लिए यूनेस्को मदद देता है और इन गोल्स को अचीव करने के साथ साथ यहाँ पर आप देख पाओगे यूनेस्को के अंदर 193 मेंबर्स देखने को मिलेंगे, 11 एसोसिएट मेंबर्स हैं और भारत ने यूनेस्को को ज्वाइन किया था 1946 में। और 2019 की बात है, यूएसए और इसराइल दोनों ने यहाँ पर यूनेस्को से क्विट कर दिया था। देन उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ, यूनेस्को का हेडक्वार्टर आपको पेरिस यानी फ्रांस के अंदर देखने को मिल जाता है।
प्लस यूनेस्को के कुछ और भी इनिशिएटिव्स हैं जिसके बारे में ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर डायरेक्टली क्वेश्चन बन जाते हैं। तो अलग अलग इनिशिएटिव्स में पहला आता है मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम, दूसरा वर्ल्ड हेरिटेज प्रोग्राम है, तीसरा UNESCO global geo park network है और चौथा UNESCO network for creative cities. ये यहाँ पर यूनेस्को के कुछ अदर इनिशिएटिव्स हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, सब कुछ क्लियर हो चुका होगा। वीडियो का अंत है, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को एक छोटा सा रिवीजन देता हूँ। हाँ, आज मैं क्विज नहीं लगा पाया हूँ, ऑब्वियस ही बात है, क्योंकि पीपीटी बनाने में आज काफ़ी टाइम लग गया, मुझे काफ़ी रिसर्च लग गई है, इसी वजह से कोई बात नहीं, इंपॉर्टेंट कंटेंट हमारा कवर होना चाहिए, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स कवर होने चाहिए, है ना। तो अब यहाँ पर फटाफट इसके बारे में हम लोग कवर करते हैं और अपना रिवीजन लेते हैं। तो हमने पहले इमरजेंसी प्रोविजंस के बारे में जाना, क्योंकि वेस्ट बंगाल के अंदर एक वायलेंस हुआ, इसकी वजह से यहाँ पर जोर दिया गया कि भाई एक इमरजेंसी डिक्लेयर कर दो। इमरजेंसी क्या होती है, इमरजेंसी कहाँ से ली गई है, प्लस ये समझा, प्लस फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंशन करने का हमने जो कॉन्सेप्ट है वो जर्मनी से लिया है, वो हमने समझा। इमरजेंसी के बारे में आर्टिकल 352, 356 और 360। लेकिन अगर हम लोग ऑल ओवर बात करें तो तीन सौ बावन से लेकर 360 तक सारे इमरजेंसी प्रोविजंस मेंशन्ड हैं। तो यहाँ पर नेशनल इमरजेंसी, स्टेट इमरजेंसी और फाइनेंशियल इमरजेंसी देखने को मिलती है। आर्टिकल 355 के अंदर क्या बोला गया, 355, 356 क्या है, प्लस उसके बाद प्रेसिडेंट रूल क्या होता है, उसके बाद नेशनल इमरजेंसी और स्टेट इमरजेंसी में क्या डिफरेंस होता है, और उसके बाद नेशनल इमरजेंसी एग्जैक्टली क्या होती है, उसके बाद फाइनेंशियल इमरजेंसी क्या होती है हमने समझा। प्लस इन इमरजेंसीज का फंडामेंटल राइट्स के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है वो हम लोगों ने डिटेल से जाना। वर्ल्ड थिएटर के बारे में हम लोगों ने यहाँ पर जाना। देन उसके बाद लेड के बारे में हम लोगों ने डिस्कशन किया। लेड काफ़ी सारे हज़ारों बच्चों के खून में पाया गया जाम्बिया के अंदर। जाम्बिया की लोकेशन देखिए। लेड क्या होता है इसको समझा। लेड कितना खतरनाक है इसको हमने समझा। पीरियोडिक टेबल में कहाँ पर स्टैंड करता है लेड, इसको देखा। उसके बाद हम लोगों ने ये जाना लेड कहाँ पर पाया जाता है। फिर उसके बाद लेड की वजह से कितने लोगों की जान जा रही है वो डिस्कस किया। डब्ल्यू एच ओ का क्या रिस्पॉन्स है लेड को लेकर वो हमने देखा। इंडिया का क्या रिस्पॉन्स है वो हम लोगों ने देखा। फिर उसके बाद G sat seven B satellite को कवर किया और G sat seven B satellite के अंदर क्या मेजर मकसद है हमने उसको समझा। जी सैट सेवन को हम लोग बोलते हैं रुक्मिनी, सेवन ए को बोलते हैं एंग्री बर्ड, ठीक है। और जो सेवन बी वाला आप लोग देख पाते हो, सेवन बी जो होता है हमारा वो अभी एक नया वाला सैटेलाइट है जो कि इंडियन आर्मी के लिए लाया गया है, ये हम लोगों ने समझा। उसके बाद वर्ल्ड वाटर डे 2022 के बारे में मैंने आपको कवर करवाया। यहाँ पर यूनेस्को के थ्रू एच टू ओ वाला इनिशिएटिव लेकर आया गया। एच टू ओ का इनिशिएटिव का ऑब्जेक्टिव क्या है वो हमने समझा, यूनेस्को क्या है वो हम लोगों ने देखा। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।